अगर आप माइक्रोवेव की 98 नमरों कम्प्लेंड को हमेशा के लिए फ्री कर सकते हैं कभी नमरों कम्प्लेंड को आपको बेसिकली फेस नहीं करना पड़ेगा जो मेजर जो माइक्रोवेव मी प्रॉलम हम फेस करते हैं सबसे बड़ा उसका रिजन्स क्या होता है मैं क्लिर गडता हूं को मान लीजिए है आपने कोई भी फूड माइक्रोवेव में आपने किसी टाइप का हलूआ बनाया है लगा गादर का हलूआ अब बनाने के बाद माइक्रोवे को बंद कर देते हैं जो भी शमेल होती है उसकी उन समयल से small small cochrane microwave के अंदर एंट्रेंस करते है जो की sparking कर देते है microwave में, जो electric part है वो sort हो जाते हैं, microwave नोट वर्किंग में आता है आपको फिर maintenance cost पे करना पड़ता है ये mostly 99% सबसे अदर नंबर ओप जो complaints आती है वो इसी चीज के कारण आती है आपको कुछ भी नहीं करना simple step मैं बदा रहा हूँ आपको एक छोटे से बरतन में पानी लेना आपको ठीक है इसको half पानी से लीप कर दें आप after that आधा जो भी आप lemon लेते हैं, आधा lemon इसके नदर क्रेस्ट कर दो, after that आपको प्रेंटेबल के ऊपर इसको रखना है बन कर देना है यहां पर start का option दिया हूँ microwave में, start के button को दो बर press करना है, यहां 30 seconds after that one minute हो जाएगा उसके बाद, एक minute के बाद इसको उपन करना है, शुका कबड़ा लेना है और बिकुल easy to clean कर देना है because वो जो आपने पानी रखा है वो steam create करेंगा चारो तरफ जितनी भी bad smell है, microwave की सारी की सारी remove कर देगा किसी भी type का कोई भी कोक्रेज या कोई भी small कोक्रेज इसमें entrance नहीं कर पाएगा इससे आपको number of complaints आपको कई फेस ही नहीं कर दी पड़ेगी अगर आपने microwave यूज कर लिया उसके बाद जो main power point है जो main power point आप यूज करेंगे उसको हमेशिया आपको off करना है अगर आपने microwave का जो main point है उसको own कर रखा और microwave stand by पे है तो light fluctuation अगर होता है तो direct PCP पे फरक पड़ता है उसका तो जब आपको microwave यूज करना है आप microwave के जो main button है plug के साथ जो button दिया होता है उसको own कर कीजिये after that microwave यूज कीजिये अगर वो यूज नहीं कर यूज करना है तो उसको own कीजिये और microwave start कीजिये आपकी 98% जो भी complaints आती है I sure 100% अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आये तो please मेरे को subscribe कीजिये क्योंकि आने वाले टाइम में आपको ऐसे ऐसे वीडियो देने वाला हूँ जिससे आपको benefit ही benefit मिलेगा reasons क्योंकि कुछ problems ऐसी होती है practical जो हमको जिनका पता नहीं होता है हम face करते हैं फिर number of complaints का सामना करना पड़ता है so that आपको ये ऐसी वीडियो मैं हमिशा आप लोग के सामनी में लेके आऊँगा okay thank you झाल